सूक्ष्म जीवों में जीवों के अस्तित्व या निरंतरता बनाए रखने के लिए प्रजनन के प्रकारों को अभी हमने देखा और उसमें हमने जीवाणु भी देखा। क्या आप सोच सकते हैं कि जिस बैक्टीरिया से बचने के लिए हम दिन में कई बार अपने हाथों को धोते हैं, अपने घर में साफ सफाई रखते हैं और कई प्रकार के सुरक्षात्मक उपाय करते हैं, क्या वो भी हमारे लिए लाभदायक हो सकते हैं कभी? सोचिए जरा। हाँ, कुछ बैक्टीरिया तो ऐसे हैं जिसे आप और मैं खाते भी हैं, जो हमारे घर में दैनिक उपयोग भी किया जाता है। दूध से जब दही बनता है तो एक बैक्टीरिया लैक्टोबैसिलस, इसके कारण से लैक्टिक एसिड फॉर्म होता है और दूध से दही का बनना होता है। एक प्रकार से हम जब किसी पड़ोसी के यहाँ या अपने ही घर में कहते हैं कि दूध से दही बनाने के लिए थोड़ा सा जामन दे दो, तो वो जामन नहीं, एक प्रकार से वो बैक्टीरिया की डिमांड ही है, ये समझ सकते हैं। दूध में कैसिन प्रोटीन बनने लगता है और यह प्रोटीन थिक होता है, इस कारण से जो पतला दूध है वो गाढ़ा होके दही में परिवर्तित हो जाता है। जो पनीर होता है उसमें भी यही प्रोटीन का भाग पाया जाता है, इस कारण से कहते हैं कि बढ़ते बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा पनीर खिलाइए, दही खिलाइए, क्योंकि प्रोटीनस भाग और जो इसका लैक्टोबैसिलस युक्त जो दही है वह पाचन के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है। सुबह-सुबह आप और मैं जब उठते हैं तो सबसे पहली डिमांड हमारी होती है चाय या कॉफ़ी। तो जो वास्तविक चाय की पत्ती होती है वो थोड़ा स्वाद में कसैला होता है, लेकिन इसमें फर्मेंटेशन या किण्वन के द्वारा ही, जीवाणु के द्वारा इसमें सुगंधित टेस्ट आता है। साथ ही साथ कई प्रकार के जो जीवाणु होते हैं वो हमारे शरीर के अंदर आंतों में भी पाए जाते हैं, जो भोजन को पचाने का कार्य करते हैं। तो इस प्रकार से हमें यह मिथक नहीं पालना चाहिए कि बैक्टीरिया हमारे लिए हमेशा हानिकारक ही होते हैं। और ये भी जानते हैं कि जो प्रोटीन उत्पादन करने वाले पौधे हैं, लेगुमिनोसी कुल के पौधे हैं, उनमें भी जड़ों में एक जीवाणु पाया जाता है जिसे हम राइजोबियम कहते हैं। तो इस पर विस्तार से चर्चा तो हम अगले अध्यायों में करेंगे। अब हम यह देखते हैं कि जो पौधे होते हैं उनमें किस प्रकार का प्रजनन पाया जाता है। तो जो प्लांट्स होते हैं उनमें रिप्रोडक्शन या प्रजनन दो तरीके से होता है।
एक है अलैंगिक प्रजनन और दूसरा है लैंगिक प्रजनन। अलैंगिक प्रजनन अभी हमने सूक्ष्म जीवों में देखा, तो प्लांट्स में भी एक बार पढ़ लेते हैं ताकि हमारा रिवीजन भी हो जाए। तो अलैंगिक प्रजनन की सबसे पहली विधि है प्लांट्स में भी विखंडन। विखंडन जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है कि इसमें कोई जीव का शरीर या बॉडी कई खंडों में विभक्त हो जाता है और हर खंड एक नया जीव बना लेता है। तो इस प्रकार से जीवों के प्रोडक्शन या उत्पादन की इस विधि को हम विखंडन कहते हैं। स्पाइरोगायरा या ग्रीन एल्गी या हरा शैवाल जो हर प्रकार के स्रोत में पाया जाता है, चाहे वह कुआं हो, तालाब का जल हो, पोखर हो, झील हो या हमारे आपके घरों में। तो ये जो ग्रीन एल्गी है उसमें विखंडन के द्वारा प्रजनन की क्रिया होती है। साथ ही साथ एक और रोचक तथ्य इसमें जुड़ा हुआ है कि जो जल है, वहाँ पर पोखर या तालाब का जल है, उसके जो हानिकारक पोषक पदार्थ, उसमें हानिकारक जो पदार्थ होते हैं उसको ये एल्गी ग्रहण करके अपने लिए उपयोग करके जल शोधन का भी कार्य करता है। तो क्योंकि इसमें क्लोरोप्लास्ट होता है इसलिए इसका रंग हरा होता है और यह जल को साफ करता है। दूसरी विधि, दूसरी विधि है वेजिटेटिव reproduction. वेजिटेटिव reproduction या वर्धी प्रजनन। इसमें पौधे का वर्धी भाग, वर्धी भाग अर्थात जड़, तना और पत्तियां। ध्यान रखेंगे, जड़, तना और पत्तियां, ये नया जीव बनाते हैं, नया पौधा बनाते हैं, तब इस प्रकार के प्रजनन को, इस प्रकार के अलैंगिक प्रजनन को वर्धी जनन या वर्धी प्रजनन कहते हैं। ये बिल्कुल ध्यान में रखेंगे कि ये जो वर्धी भाग है या कायिक भाग है, यह लैंगिक जनन में भाग नहीं लेता है। तो दूसरी विधि वर्धी प्रजनन हमारे घरों में प्रायः आलू, अदरक, कोचई, जिमीकंद, इस प्रकार के जो खाद्य पदार्थ हैं वो वर्धी प्रजनन के द्वारा ही उगाए जाते हैं। और आप कलम से भी तो नया पौधा उत्पन्न करते हैं। गुड़हल है, गुलाब है, बहुत सारे ऐसे फ्लावर्स हैं जिसे आप कलम के द्वारा उगाते हैं। तो ये क्या है? यह भी एक प्रकार का वर्धी प्रजनन है, क्योंकि इसमें आप तने से नया पौधा बना लेते हैं।
कुछ ब्रायोफाइटा जो होता है, ब्रायोफिलम, उसमें तो जो पत्तियां रहती है उसमें ही छोटी-छोटी पत्तियां निकलती हैं, उस पत्ती को आप अन्य जगह पर लगा देते हैं तो उससे भी नया प्लांट्स बन जाता है। तो इस प्रकार से वर्धी प्रजनन से पौधे के वर्धी भाग से नया प्लांट्स हम ग्रो कर सकते हैं, उत्पादन कर सकते हैं। अलैंगिक जनन की तीसरी विधि है स्पोर फॉर्मेशन या बीजाणु निर्माण, जिसे हमने सूक्ष्म जीवों में भी अध्ययन किया है। बीजाणु एक गोलाकार संरचना जिसे हम कहते हैं स्पोरेंजियम, उसके अंदर छोटे-छोटे बीजाणु पाए जाते हैं और चूंकि जब ये स्पोरेंजियम फट जाते हैं तब हल्के होने के कारण ये हवा, पानी आदि से अन्य स्थान पर पहुंच जाते हैं और अनुकूल वातावरण मिलने पर यह अंकुरित होकर नया प्लांट्स बना लेते हैं। इस प्रकार स्पोर फॉर्मेशन की प्रक्रिया फर्न और मांस जैसे पौधों में प्रायः देखने को मिलता है। फर्न में इन बीजाणुओं को सोरी कहते हैं और इसका सिंगुलर या एक वचन जो एक बीजाणु, एक भाग होता है उसे सोरस कहते हैं। ये स्पोरेंजिया के समूह में पाए जाते हैं और जो सोरी होता है वो पत्तियों की निचली सतह पर पाया जाता है। एक और नॉलेज की बात यहाँ पर आपको बता दूं कि जो यीस्ट है, हाँ आप देख रहे हैं यीस्ट, यीस्ट को पहले प्लांट जगत में रखा गया था जब द्विजगत पद्धति आई थी, लेकिन जब आर एच व्हिटेकर की पांच जगत वर्गीकरण पद्धति आई तब इन्हें एक नए जगत में, कवक जगत में रखा गया या फंजाई या फंगी, कई प्रकार से आप इसका, इसे बुलाते हैं। तो ईस्ट में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन या अलैंगिक प्रजनन के द्वारा ही जनन की क्रिया होती है। इसमें मुकुलन, एक बड निकलता है और वह बड या कली या मुकुल ईस्ट से अलग होकर नया संतति या नया ईस्ट बना लेता है। यह कभी-कभी यह इतना फास्ट होता है कि पहली कली मूल शरीर से जुड़कर अपनी कली बनाना शुरू कर देती है। इससे कलियों की एक श्रृंखला बन जाती है। पांच जगत वर्गीकरण आपने कक्षा नौवीं में पढ़ा हुआ है, एक बार उसको भी रिकॉल कर लीजिए। मोनेरा जगत, प्रोटिस्टा जगत, फंजाई, प्लांटी और एनिमलिया। ये पांच जगत वर्गीकरण आर एच विटकर जी ने दिया है। आइए आगे बढ़ने से पहले एक प्रश्न का जवाब ढूंढने का की कोशिश करते हैं कि क्या चमगादड़ के द्वारा भी परागण की क्रिया होती है? यदि हाँ, क्योंकि अभी तक हमने भौरे, मधुमक्खी, चिड़िया इसको ही फूलों पर मंडराते हुए देखा है, तो क्या चमगादड़ भी परागण में कोई भूमिका अदा करते हैं, कोई भूमिका निभाते हैं? और अगर चमगादड़ के द्वारा परागण की क्रिया होती है तो उसका क्या नाम है? इस प्रश्न का उत्तर हम पाठ के अंत में जरूर बताएंगे और आप भी खोजने का प्रयास कीजिए। कुछ रिवीजन करते हैं जो हमने पूर्व में अभी अध्ययन किया है और जिस प्रकार के प्रश्न आपके परीक्षा में पूछे जाते हैं। जब कोई जीव दो या दो से अधिक खंडों में टूटकर खंडित होकर नया जीव बनाता है, तब इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? हाँ, विखंडन। बिल्कुल सही जवाब आ रहा है। एकल जनक से नए पौधे या नए संतति के उत्पादन की विधि अलैंगिक प्रजनन कहलाती है। अपने समान संतति उत्पन्न करने की क्षमता, यह प्रश्न हमेशा पूछा जाता है। अपने समान नए संतति या संतान उत्पन्न करने की क्षमता जनन कहलाती है। आगे बढ़ते हैं। प्रकृति में कितने सुंदर सुंदर फूल हमें दिखाई देते हैं। कोई लाल रंग का, कोई सफेद, कोई बैंगनी, कोई नीला। तो क्या कभी आपने सोचा है कि इन विभिन्न रंगों के कारण से क्या पुष्प को भी कोई लाभ होता है, या आपको और हमें केवल नयन सुख ही मिलता है, केवल सौंदर्य बोध ही होता है, या इससे भी प्रकृति को कोई लाभ होता है? तो इसके बारे में हम अभी विस्तार से अध्ययन करेंगे कि पुष्प जो है रंगीन और सुगंधित क्यों होते हैं। यह आपको जानना ही चाहिए कि जो पुष्प या फ्लावर होता है वो पौधे का जनन अंग या जनन भाग या रिप्रोडक्टिव पार्ट है और पौधे का सबसे चार्मिंग, सबसे आकर्षक भाग होता है। और यह आकर्षक क्यों होता है? क्योंकि जब यह आकर्षक होता है, रंगीन होता है, सुगंधित, क्योंकि इसमें सुगंधित नेक्टार पाया जाता है, नेक्टार ग्लैंड्स पाया जाता है, सुगंधित होता है, तभी तो छोटे-छोटे कीट, चिड़िया और कुछ जीव इसके पास भौरे, मधुमक्खी पुष्प में आते हैं और वहाँ पर सुगंध की वजह से, रंगीन पुष्प की वजह से वहाँ पर आकर बैठते हैं। और जब ये कीड़े या कीट उसमें बैठते हैं तब उनके पंखों में, पैरों में परागकण चिपक जाते हैं और परागण की क्रिया होती है। तो इस प्रकार पुष्प का रंगीन होना वाकई में एक बड़ा ही उद्देश्यपूर्ण है और जिसकी रचना स्वयं प्रकृति माँ करती है, ताकि जीवन की निरंतरता या जीवन का अस्तित्व इस पृथ्वी पर हमेशा बना रहे। मतलब पुष्प ही वो फैक्टर या कारक होता है जिसके कारण से बीज का निर्माण संभव हो पाता है। अभी हमने विस्तार पूर्वक अलैंगिक प्रजनन को पुष्प में देखा। अब हम लैंगिक प्रजनन के बारे में जानेंगे। लैंगिक प्रजनन, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, इसमें लिंग मेल एंड फीमेल दोनों के संलयन से नया जीव या नया पौधा बनता है। पूर्व परिभाषा हम एक बार अध्ययन करते हैं कि पौधों का उत्पादन या प्रोडक्शन जिसमें प्रजनन कोशिकाएं भाग लेती हैं, जर्म सेल भाग लेते हैं, तो इस प्रकार का उत्पादन लैंगिक प्रजनन कहलाता है। लैंगिक प्रजनन में पहली बात यह होती है कि प्रजनन कोशिकाएं या जर्म सेल पौधों के नर या मादा भाग, मेल या फीमेल पार्ट में निर्मित होता है। दूसरी प्रमुख इसमें बात होती है कि संलयित होकर ये मेल और फीमेल जर्म सेल्स हैं, वे आपस में संलयित होकर सीड फॉर्मेशन या बीज निर्माण करते हैं और बीजों से ही फिर नए पौधे हम उगा पाते हैं। तो यही बीज फिर अंकुरित होकर मिट्टी और पानी की सहायता से नए पौधे बनाते हैं। कुछ पौधे जैसे कि Triticum aestivum, Oryza sativa, Hibiscus rosa sinensis. आप सोच रहे होंगे कि मैं ये किन प्लांट्स की बात कर रही हूँ, तो आप कक्षा दसवीं में हैं, आपको हम जो भोजन करते हैं उनका बॉटनिकल नाम भी याद रहना चाहिए। तो जो पहला नाम मैंने लिया ट्रिटिकम एस्टिवम, वो है आपका जिससे आप चपाती या रोटी बनाते हैं, गेहूं। ओराइजा सटाइवा या ओरिजा सटीवा भी कहीं-कहीं पर लिखा रहता है बुक में, वो है आपका चावल, जिसे बड़े आनंद के साथ आप रोज सुबह शाम खाते हैं।
सरसों, इसका बॉटनिकल नेम है ब्रेसिका। सूरजमुखी, जिसके तेल का उपयोग आप, आप घर में करते हैं, हेलिएंथस एनुस, और साथ ही साथ गुड़हल, जिसे आप दसमत के नाम से जानते हैं, हिबिस्कस रोजा साइनेंसिस। तो ये तो मैं केवल चार पांच नाम ही ले रही हूँ, लेकिन जितने भी सीड वाले प्लांट्स हैं, जितने भी फ्लावरिंग प्लांट्स हैं, इनमें लैंगिक जनन पाया ही जाता है। और इसीलिए अब आम की गुठलियाँ खाकर फेंक देते हैं या पक्षियों के द्वारा बरगद के फल खाकर जो बीट निकाला जाता है उसके द्वारा बिना लगाए ही, आपके बिना पौधारोपण किए ही बड़ा विशाल जंगल तैयार हो जाता है। तो वाकई यह प्रकृति अद्भुत है और यह जो प्रजनन है वो इसकी मूलभूत आवश्यकता है। आपके कक्षा दसवीं के प्रयोग या प्रैक्टिकल भाग में भी यह सम्मिलित है कि पुष्प का जो गुड़हल है और धतूरे का आपको विच्छेदन करना है। तो हम इस पार्ट, इस पार्ट का अध्ययन इतने अच्छे से करें ताकि हमारी प्रैक्टिकल की भी तैयारी हो जाए और हम थ्योरी में भी अच्छे मार्क्स ला सकें। तो ध्यान से इसे हम देखते हैं। अब हम देखते हैं पुष्प के बारे में। पुष्प की व्यवस्था, जो पुष्प की व्यवस्था पौधे पर होती है जिस प्रकार, उसे हम पुष्प क्रम या इन्फ्लोरेसेंस कहते हैं। यदि पौधे के अक्ष पर पुष्प तने से एक डंठल या वृंत के द्वारा जुड़ा रहता है, इस प्रकार से यहाँ पे पुष्प और डंठल और यहाँ पे स्टेम, तो तने से यदि डंठल के द्वारा पुष्प लगा रहता है, उससे अटैच रहता है, तो उस डंठल को हम वृंत कहते हैं और इस पुष्प को हम सवृंतक या पेडिसिलेट कहते हैं। उसके स्थान पे यदि पुष्प सीधे तने से अटैच रहता है, सीधे तने से जुड़ा रहता है, तो उस प्रकार के पुष्प को हम अवृंती या सेसाइल कहते हैं। पुष्प का जो निचला भाग है, जो पुष्प के सभी अंगों को धारण करता है, फूला हुआ चौड़ा घंटीनुमा भाग या फूला हुआ भाग थैलेमस कहलाता है। और ये थैलेमस कली अवस्था में ग्रीन कलर से पुष्प कली को ढककर उसे पोषण, क्योंकि उस समय यह फोटोसिंथेसिस भी करता है, पोषण प्रदान करता है, साथ ही साथ उसकी रक्षा भी करता है। यदि प्रारूपिक पुष्प का अध्ययन करें तो पुष्प के चार भाग होते हैं, सेपल्स, पेटल्स, स्टेमन और कार्पल्स, इनका हम विस्तार से अध्ययन करते हैं। सबसे पहला है सेपल या बाह्य दल पुंज। नाम से ही स्पष्ट है बाह्य दल पुंज, अर्थात यह पुष्प का सबसे बाहर या आउटर मोस्ट ऑर्गन है या भाग है। यह छोटी हरी पत्तियों जैसी संरचनाएं होती हैं। इन्हें सामूहिक रूप से सेपल्स को सामूहिक, एक को तो सेपल कहते हैं और सामूहिक रूप से इनके चार या पांच के समूह में छह या कहीं-कहीं पर अधिक भी होते हैं, तो सामूहिक रूप से इन्हें कैलिक्स कहते हैं या बाह्य दल पुंज। मुख्य रूप से ये दो चीजें इसका प्रमुख गुण है। सबसे पहला तो ये सबसे बाहरी घेरा बनाते हैं और दूसरा कली की रक्षा करते हैं जब ये कली के रूप में होता है। ये है पुष्प का पहला भाग जिसे हम सेपल्स कहते हैं। दूसरा और प्रमुख भाग पुष्प का रंगीन या कलरफुल, जिसके बारे में अभी-अभी हम और बातें कर रहे थे, वो है पेटल्स या पंखुड़ियाँ या हम दलपुंज कहते हैं। तो बिल्कुल इन दोनों में आप डिफरेंस समझेंगे। बाह्य दलपुंज ग्रीन कलर का होता है, हरे रंग का होता है और ये सबसे बाहरी भाग है जैसा कि यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और दलपुंज, दलपुंज का अर्थ है पंखुड़ियाँ या रंगीन भाग जो लाल, बैंगनी, गुलाबी, सफेद इस प्रकार से विभिन्न रंगों का होता है। यह है आपका पेटल्स या दलपुंज। यह फूल का बड़ा ही चमकीला और आकर्षक भाग है और चूंकि इसलिए यह रंगीन होता है ताकि वह कीटों को अपनी ओर आकर्षित कर सके, परागण की क्रिया हो, परागण से निषेचन हो और सीड का फॉर्मेशन हो सके। पंखुड़ी का जो सामूहिक रूप है, समूह के एक पंखुड़ी को तो आप पेटल्स कह देंगे, लेकिन एक साथ सभी पंखुड़ियों को मिलाकर हम कहते हैं कोरोला। करेला नहीं, कोरोला, ध्यान रखेंगे। थोड़ा सा स्पेलिंग में यहाँ पर चेंज है। तो हम जो दलपुंज है या जो पंखुड़ियों का संयुक्त रूप से पंखुड़ियों को हम कहते हैं कोरोला या दलपुंज। जो सेपल्स होते हैं ग्रीन कलर के, अलग-अलग पौधों में जैसे सूरजमुखी है, इसमें पत्तियों के समान हो जाते हैं। जो सिंघाड़ा होता है उसमें स्पाइंस के समान, कांटों के समान हो जाते हैं। इस प्रकार से विभिन्न प्रकार से हो जाते हैं। पौधे के पुष्प का तीसरा प्रमुख भाग है जनन अंग, जो कहलाता है वो है स्टेमन या पुंकेसर। यह पुष्प का नर जनन भाग या नर जनन अंग हम कह सकते हैं। विभिन्न प्लांट्स में इनकी संख्या भिन्न-भिन्न होती है, कुछ में कम होती है, कुछ में बहुत अधिक भी होती है। जैसा कि आप गुड़हल में देख पा रहे हैं, बहुत सारे यहाँ पर स्टेमन या पुंकेसर या नर जनन भाग है। पुंकेसर दो भागों से मिलकर बना होता है। एक है फिलामेंट, फिलामेंट या जिसे पुतंतु कहते हैं। फिलामेंट एक धागे के समान या तंतु के समान पतली धागेनुमा रचना होती है और इसके फिलामेंट के ऊपरी जो भाग है वो लोब के आकार का होता है और उसको हम कहते हैं परागकोश या एंथर। तो फिलामेंट के शीर्ष पर चौड़ी थैली नुमा जो रचना होती है इसे हम कहते हैं एंथर, और इसी एंथर के भीतर थैलियों में भरे होते हैं परागकण। परागकण जो होते हैं वो पीले बारीक पाउडर के समान होते हैं। इनमें पुरुष प्रजनन कोशिकाएं, मेल जर्म सेल्स उपस्थित होती हैं। चौथा भाग जो पुष्प का है, अभी हमने देख लिया सेपल, दलपुंज, पेटल्स, सेपल, बाह्य दलपुंज, पेटल्स, दलपुंज जो रंगीन होता है। तीसरा भाग हमने देखा नर जनन भाग या male reproductive part of flower, पुंकेसर या स्टेमन। और यह चौथा और अंतिम और मध्य का भाग होता है जो होता है कार्पल या स्त्री केसर। जो पुंकेसर होता है उसको संयुक्त रूप से एंड्रोसियम कहते हैं। पुंकेसर को संयुक्त रूप से हम एंड्रोसियम कहते हैं। और जो कार्पल या फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है उसे स्त्री केसर भी कहते हैं। यह पुष्प के केंद्र में स्थित होता है और साथ ही साथ गाइनोसियम, इसका जो संयुक्त रूप से हम जो फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है प्लांट का, उसको हम कहते हैं गाइनोसियम।
मनुष्य में भी तो हम जब महिला रोग विशेषज्ञ या स्त्री रोग विशेषज्ञ के पास जाते हैं तो उसे गायनेकोलॉजिस्ट कहते हैं। तो ध्यान रखिएगा, गायनेकोलॉजिस्ट गाइनोसियम मतलब जो कार्पल भाग है फ्लावर का वो है उसका स्त्री केसर या मादा जनन भाग। तो ये जो गाइनोसियम या स्त्री केसर होता है वह भी पुनः तीन भागों में बटा रहता है, तीन भाग से बना रहता है। जो अंडाशय होता है या ओवरी होता है या स्त्री केसर होता है, उसका सबसे ऊपर का भाग वो कहलाता है स्टिग्मा या वर्तिकाग्र। वर्तिकाग्र या स्टिग्मा इसका शीर्ष चिपचिपा भाग है, जो परागण के समय परागकण जब लेकर कीट आते हैं तो इन पराग कणों को वो वह चिपचिपा भाग या वर्तिकाग्र जो सबसे पहला भाग है वो इसमें छोड़ दिए जाते हैं या इससे चिपक कर छूट जाते हैं। धीरे से यह वर्तिकाग्र के जब नीचे आते हैं तो दूसरा पुष्प का भाग है वर्तिका। वर्तिका का यदि शाब्दिक अर्थ देखें तो उसका अर्थ होता है बाती। तो जिस प्रकार से दिए में तेल का प्रवाह बाती के द्वारा होता है और उसकी लौ आती है या दिया जलता रहता है जब तक तेल रहता है, तो उसी प्रकार से समझेंगे कि जो वर्तिका है वो वर्तिकाग्र को ओव्यूल से या अंडाशय से जोड़ने वाली रचना है। जो वर्तिकाग्र के बाद नलिकाकार रचना है वह खोखली रचना होती है, जिसे हम कहते हैं वर्तिका या स्टाइल। तीसरा और अंतिम भाग है ओवरी या अंडाशय। फूल का निचला फूला हुआ भाग अंडाशय या ओवरी कहलाता है और इसी अंडाशय में बीजांड में या ओव्यूल में फीमेल रिप्रोडक्टिव सेल्स मादा जनन कोशिकाएं स्थित होती हैं और इन मादा जनन कोशिकाओं को एग या अंडाणु या ओवम या डिंब कहकर हम पुकारते हैं। तो इस प्रकार से हमने पुष्प के चारों भाग के बारे में विस्तार से अध्ययन किया है। सबसे पहला भाग बाह्य दलपुंज, दूसरा भाग दलपुंज, तीसरा भाग स्टेमन या पुंकेसर और चौथा भाग स्त्री केसर या कार्पल। तो जब आप प्रैक्टिकल करेंगे तो आप धतुरा या गुड़हल के पुष्प में इन चारों भागों का विच्छेदन करेंगे और इन पुष्पों में बड़ी ही आसानी से आप इन चारों भागों को देख सकते हैं।